हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम bank nifty की इस चार्ट के बेसिस पे analysis करेंगे, वीकली रेंज जानेंगे और आने वाले ट्रेडिंग सेशन में कहां पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस है उसकी कंप्लीट analysis जानने की कोशिश करेंगे। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियो ज़रूर आपको अच्छा लगेगा और अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले इम्पोर्टेंट आपको ये मैं बताने की कोशिश करूँगा, ये लास्ट डे का कैंडल है, मीन्स कि फ्राइडे का, और ऊपर जो ये रेजिस्टेंस लाइन है, ये जो रेजिस्टेंस लेवल है 20,980, मीन्स कि 21,000 के ऊपर की क्लोजिंग होना मुश्किल है, मुश्किल। और हम नीचे जो सपोर्ट है ये ऑलमोस्ट 19,400 के आसपास है। आने वाले टाइम में और आने वाला डे ट्रेडिंग में ये दोनों एक दूसरे से मिल करके बेयरिश क्रॉसओवर होंगे। जो अभी 21,000 के आसपास है ये और ये 19,500 के आसपास है, ये दोनों लाइनें एक साथ मिल करके बेयरिश क्रॉसओवर हो जाएगा। उसके बाद एक गिरावट देखेंगे और इस बेयरिश क्रॉसओवर होने में टाइम लगेगा। तो सबसे इम्पोर्टेंट ये चीज़ है कि ऊपर ये वाली लाइन इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस फेस करेगा। और हम अगर देखते हैं जो हमारा इम्पोर्टेंट ब्रेकआउट लेवल जो है अपसाइड का, वो भी ये दर्शा रहा है कि 20,971 के ऊपर की क्लोजिंग होना और उसके बाद का जो मेजर रेजिस्टेंस बन करके आया है, ये मेजर रेजिस्टेंस 21,344 और उसके बाद का 21,500 और उसके बाद का 22,000। ये मेजर मीन्स कि 21,000 के ऊपर और 21,400 के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है और ये लाइन भी 21,000 के लेवल को दर्शा रहा है। मीन्स कि हम इंट्राडे ट्रेडिंग में जाएंगे लेकिन फिर से गिरेंगे। मीन्स कि ऊपर 300 के आसपास, 21,400 के आसपास जरूर सेल साइड पोजीशन लिया जा सकता है, लेकिन क्लोजिंग 300 और 21,000 के नीचे आना चाहिए। अगर आप 21,300 के आसपास शॉर्ट करते हैं तो क्लोजिंग कहीं ना कहीं 300 के नीचे और सेकंड क्लोजिंग 20,980 के नीचे ही होना चाहिए। और ये कंपलसरी जो भी वहाँ पे रिस्क रिवार्ड फेवरेबल है, क्लोजिंग बेसिस पे अगर ये क्लोज नीचे क्लोज हो जाता है तो एक बहुत ही अच्छा खासा कंफर्मेशन मिल जाएगा, उसको आप पोजिशनल ट्रेड में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। मीन्स कि इंट्राडे में 300 के ऊपर अगर आप शॉर्ट करते हैं तो कहीं ना कहीं आप सेफ जोन में होंगे, सेफ जोन में होंगे क्लोजिंग बेसिस पे।
आप इजीली देख सकते हैं कि 300 के ऊपर, 340, 300 के ऊपर की क्लोजिंग हो रहा है, तो रेट टू रेट एग्जिट कर जाना है, या जो भी रेट है 150 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा करके क्लोजिंग बेसिस पे जो भी है 50-100 पॉइंट का लॉस होता है आप बुक कर सकते हैं। लेकिन मेरा जो व्यू है, क्लियर कट व्यू है कि 21,000 के ऊपर नहीं जाने वाले। 21,000 के ऊपर जो मेरा व्यू है कि 21,000 के ऊपर जो ये, ये जो हमने लाइन खींच दिया, ये आने वाले टाइम में ये दोनों लाइनें ऐसे बेरिश क्रॉसओवर हो जाएंगे और उसके बाद हम जोर से गिरेंगे। तो इसलिए ये कहीं ना कहीं कोशिश करेगा, बाज़ार इस रेंज में रहने का, इस रेंज में रहने का। और सेल लेवल जो आया है, ये जो हमारा सेल लेवल 20,300 के नीचे की क्लोजिंग हो जाती है, तो इजीली जो सेल लेवल है, ये जो Target है 19,900 और उसके बाद ये जो Target है 19,580, 580 और इम्पोर्टेंट Target 19,300 के आसपास। मीन्स कि ये जो लो लगा है यहाँ पे आकर के हम सपोर्ट लेंगे, तब जा कर के प्राइस वाइज अगर हम नीचे आ जाएंगे तो अच्छा खासा ये बेरिश क्रॉसओवर हो जाएगा। जब बेरिश क्रॉस दोनों एक लाइन चिपकने वाला होगा तो एक बार यहाँ से दोबारा से बाउंस करेगा, फिर से हम गिरेंगे, तो अब जा कर के ये इसमें एक कंप्लीट डाउन ट्रेंड होगा। अभी ये चार्ट से ये दिख रहा है कि ये 21,000 और नीचे जो ये लाइन है 19,400, इसके बीच में ही रहने वाला है। 21,000, 20,500, 20,000 और 19,500, 19,500 लोअर साइड, अपर साइड बीस, इक्कीस हज़ार पाँच सौ और 21,000, ये एक मेजर रेजिस्टेंस जोन होगा। नीचे 19,500 से लेकर के 20,000 सपोर्ट जोन होगा और इसके बीच का 1,000 पॉइंट जो 21,000 से 20,000 है उसके बीच में ट्रेडिंग रेंज होगा। मीन्स कि नीचे आता है, मीन्स कि 500 से 19,500 से जब भी 20,000 आए तो आप 21,000 की तैयारी कीजिए। जब भी 21,500 जाए तो वहाँ से नीचे थोड़ा सा यू टर्न हो तो आप बीस, 20,000 की तैयारी के लिए सेल साइड पोजीशन ले सकते हैं। Trading day by day analysis का है, तो इसमें ये इस हफ्ते का कंप्लीट मैं व्यू दे रहा हूँ। डे बाय डे के जानने के लिए आप इस वीडियो को लाइक करें। नेक्स्ट वीडियो आपको Nifty और BankNifty का ऑप्शन के बेसिस पे analysis करने वाला हूँ। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और स्टॉक स्पेसिफिक जानने के लिए हमारे, अ, मेंबर ज्वाइन बटन को प्रेस कीजिए और उस बटन में आप उस, उस वीडियो के माध्यम से मैं स्टॉक स्पेसिफिक बिल्कुल जैकपॉट analysis शेयर करता हूँ। जैकपॉट जिसमें गारंटी बिल्कुल नहीं होती है, लेकिन 100% एक्यूरेट रिजल्ट आता है, इसकी पूरी पूरी संभावनाएं हैं। अभी तक हमने जितने भी स्टॉक analysis किया है उसके पूरे पूरे रिजल्ट मिले मिल रहे हैं और आने वाले टाइम में भी मिलेगा। वहाँ पे आपको क्लियर कट व्यू दिया जाता है कि करना क्या है, कहाँ पे बेचना है और कहाँ खरीदना है। यहाँ बहुत सारे लोगों को लगता है कि मैं दोनों तरफ की बातें करता हूँ। आप जब भी वीडियो हो जाने के बाद आप देखेंगे तो बिल्कुल क्लियर कट व्यू रहता है कि हम क्या बोल रहे होते हैं। अभी वीडियो में आपको इसमें भी ये होगा कि क्लियर कट व्यू नहीं है। क्लियर कट व्यू है कि जब भी उन्नीस इक्कीस हज़ार पाँच सौ के आसपास जाए और वहाँ से जैसे ही रिवर्सल दिखे वहाँ से बेचने की लेवल ढूंढना है। अब लेवल ब्रेक इंट्राडे चार्ट पे आपको इतनी ज़रूर स्टडी होनी चाहिए कि कहीं ना कहीं वहाँ से हम गिरने का, गिरने का कोई सिग्नल मिले। पंद्रह मिनट, ऐसा नहीं कि मैंने बोल दिया वहाँ से बेचना शुरू कर देना है, वहाँ से आपको अपने आप एक बेचने का सिग्नल आपको पंद्रह मिनट के चार्ट पे, एक घंटे के चार्ट पे डाइवर्जन शुरू हो जाएगा, गिरावट शुरू हो जाएगी, उस बेसिस पे आप बेच सकते हैं। और इसका कतई मतलब नहीं कि इक्कीस हज़ार पाँच सौ नहीं जाएगा, जा सकता है, इंट्राडे में कुछ भी हो सकता है, लेकिन हम क्या करेंगे वहाँ पे, क्या खरीदेंगे, ब्रेकआउट ढूंढेंगे? बिल्कुल भी नहीं। हम वहाँ पे सेल साइड पोजीशन लेंगे इस स्टडी का बेनिफिट उठा के। और ये स्टडी बोलता है कि इक्कीस हज़ार तीन सौ चालीस और उन्नीस हज़ार नौ बीस हज़ार नौ सौ के ऊपर सारे रेजिस्टेंस लेवल हैं और उस रेजिस्टेंस के ऊपर क्लोजिंग होना मुश्किल है, मुश्किल। और उस मुश्किल लेवल पे अगर हमें इंट्राडे ट्रेंड रिवर्सल मिलता है तो ज़रूर पोजीशन बनाया जा सकता है शॉर्ट साइड का। तो ये रहा analysis for the bank Nifty. Video अच्छा लगे तो लाइक करें और जो भी मेरा व्यू है एजुकेशनल व्यू है। Okay bye.